अभी मैं स्क्रॉल ही कर रहा था कि मेरे सामने एक मूवी का ट्रेलर आया जिसका नाम था chhatriwali. खैर मैंने ट्रेलर पे क्लिक करा और मूवी के नाम को देखते ही मुझे लगा कि शायद ये जनहित में जारी जैसी मूवी होगी, बट चलो ट्रेलर जब मैंने देखना चालू किया तो मुझे पता लगा कि इसके अंदर रकुल प्रीत है जिसका नाम है शनाया, एक केमिस्ट्री ग्रेजुएट है और बोलती है तो भाई साहब इतना खतरनाक बोलती है कि अच्छे अच्छों के पसीने छुड़ा दे। ऑन the other hand यहाँ पर दिखाए गए हैं भाई जी जो कि बायोलॉजी के टीचर हैं स्कूल में, लेकिन जब रिप्रोडक्शन नाम का चैप्टर पढ़ाने की बात आती है तो भाई साहब के पसीने छूट जाते हैं। खैर मूवी आगे बढ़ती है, एक छोटी सी सुमित और रकुल के बीच में लव स्टोरी दिखाई है, दोनों की शादी हो जाती है। शादी के बाद रकुल अपनी भाभी को बीमार पाती है और उनको पता चलता है कि उनके दो तीन बार मिसकैरेज हो चुके हैं, लेकिन उनकी भाभी भी इस इशू के बारे में बात करना नहीं चाहती है। जब वो अपनी भाभी की बेटी से बात कर रही होती है, उनको पढ़ा रही होती है, तब उसे पता चलता है कि बायोलॉजी में मेल और फीमेल रिप्रोडक्शन नाम के दो टॉपिक्स हैं। तो बच्ची बोलती है कि आप तो वो केवल फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा दो क्योंकि एग्जाम में तो ऑप्शनल आएगा, तो मैं फीमेल लिख दूंगी, क्योंकि वो बच्ची फीमेल है। और स्कूल में लड़कों को केवल मेल रिप्रोडक्टिव पढ़ाया जाता है, यानी मेल को फीमेल, फीमेल को मेल नहीं पढ़ाया जाता। और रकुल यहाँ पर कमर कस लेती है कि अब इंडिया में sexedueducation के बारे में उसे बताना पड़ेगा, और वो लड़कियों को और लड़कों को स्कूल के बाहर एक सेपरेट क्लास लगाकर बताती है अबाउट sexedueducation, और वो कहती है कि आपको जो भी जानना हो आप मुझसे आके जान सकते हो। तो टॉपिक तो मुझे बहुत अच्छा लगा। अब ये मूवी देखिए जी स्टूडियोज ने लॉन्च करी है, यानी कि जी ऐप पर आएगी ये, तो ये बहुत अच्छा रहा कि ये एक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ रही है। ऐसी मूवीज अगर आप अपने फैमिली के साथ बैठकर देखने में कंफर्टेबल ना फील करें तो ये आप लोगों के लिए ही मूवी है। ये मूवी आप अपने घर पर बैठकर देख सकते हैं। आप किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर इस तरीके के बहुत सारे कॉन्टेंट अवेलेबल है, लेकिन ये कॉन्टेंट भी एक बहुत अच्छा कॉन्टेंट है जिसे बॉलीवुड ने छुआ है। तो कुल मिलाकर मुझे स्टोरी तो बहुत अच्छी लगी, रकुल की एक्टिंग इसके अंदर मुझे हमेशा की तरह बहुत अच्छी लगी है। सुमित और सतीश कौशिक का काम भी इसके अंदर बहुत ज़ोरदार होने वाला है, वो हमेशा ही बहुत अच्छा काम करते हैं। इस मूवी के अंदर sexedueducation का बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक उठाया गया है और chhatriwali मूवी, जनहित में जारी, डॉक्टर जी, ऐसे कई मूवीज बॉलीवुड बनाता आ चुका है और अब ऐसे सीरियस टॉपिक और बनने भी चाहिए। खैर थिएटर में आप लोग इसे रिलीज नहीं कर रहे हैं वो बहुत अच्छा है, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर मैं ये उम्मीद करता हूं कि इस मूवी को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिले। बीस तारीख को ये मूवी प्रीमियर होने वाली है। आप लोगों ने ट्रेलर देखा है नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। कुल मिलाकर ये मूवी मेरे हिसाब से क्रिटिकल हिट होने वाली है, क्रिटिक्स को पसंद आने वाली है। बस इसके अंदर डॉक्टर जी जैसी स्टोरी ज़्यादा घिसी पिटी या लंबी ना करी जाए और स्क्रीन प्ले टाइट रखा जाए तो ये मूवी डेफिनेटली जब आप देखेंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। खैर आपका इस रिव्यू के बारे में क्या ख्याल है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Triggered Bollywood वालों को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।